हेलो दोस्तों, जय हिंद टू एवरीवन। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों अपन इस वीडियो में बात करेंगे BSF water wing की जो आपकी रिक्रूटमेंट दोस्तों चली हुई है उसी के रिगार्डिंग। तो दोस्तों मैं आपको इसमें जो आपका ओरिजिनल question paper है 2023 में जो आपका सीबीटी एग्ज़ाम हुआ था उसका मैं दोस्तों मैं आपको पेपर कराने वाला हूं। और साथ ही दोस्तों 2022 और 23 का जो है फाइनल कट ऑफ आपका क्या रहा था वो भी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए और साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि दोस्तों जो भी रिक्रूटमेंट होगी आपकी बीएसएफ की दोस्तों वो ऑनलाइन फॉर्म से लेकर लास्ट फाइनल मेरिट तक दोस्तों आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी। जैसा कि दोस्तों आपने देखा होगा लास्ट ईयर जो आपकी रिक्रूटमेंट हुई थी BSF water wing की, SMT workshop, paramedic staff, veterinary staff, दोस्तों जितनी भी आपकी रिक्रूटमेंट हुई थी बीएसएफ की सभी का आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन बताया गया था। और दोस्तों ट्रेड टेस्ट का भी दोस्तों आपको जो है एक से दो वीडियो मैंने प्रोवाइड किया था BSF water wing का और एसएमटी वर्कशॉप का। तो दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं 2022 में आपकी कट ऑफ क्या रही थी, उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको जो है इस ईयर जो है आपको प्रिपरेशन करना है। लास्ट ईयर का जो फाइनल कट ऑफ रहा था दोस्तों उनका कंपेरिजन करके ही आपको प्रिपरेशन करना है, ताकि दोस्तों जो है अच्छे मार्क्स आप ला सकें, आपको पता चल सके कि हर बार कितना कट ऑफ जो है इंक्रीज होता जा रहा है। तो दोस्तों ये जो मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूँ ये 2022 वाली रिक्रूटमेंट की दोस्तों कट ऑफ है। तो दोस्तों उस टाइम जो है आपका ओएमआर बेस्ड टेस्ट हुआ था और लास्ट ईयर जो है आपका सीबीटी एग्ज़ाम हुआ था। तो दोस्तों एसआई मास्टर के अंदर दोस्तों इसमें वैकेंसी ओनली यूआर कैंडिडेट के लिए थी और यूआर का दोस्तों 36 आपका कट ऑफ रहा था। उसके बाद दोस्तों एसआई इंजन ड्राइवर में दोस्तों तिरपन आपका कट ऑफ रहा था यूआर के लिए। बाकी दोस्तों इनमें कोई भी वैकेंसी नहीं था। दोस्तों एनए का मतलब है इसमें नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ कैंडिडेट, यानी दोस्तों इनमें कैंडिडेट ही अवेलेबल नहीं हुआ था, एनए दोस्तों इसमें लिखा हुआ है। दोस्तों वैकेंसी तो सभी में था, एसआई मास्टर में भी था, इंजन ड्राइवर में भी था, बट दोस्तों इनमें कोई कैंडिडेट ही क्वालिफाई नहीं हो पाया। उसके बाद एसआई वर्कशॉप, एसआई वर्कशॉप में दोस्तों जो है यूआर में वैकेंसी था, इसमें 81 आपका इसमें कट ऑफ रहा था। उसके बाद दोस्तों एचसी मास्टर जो आप सैरंग का दोस्तों सर्टिफिकेट के बारे में पूछते हैं, उसमें दोस्तों ईडब्ल्यूएस में कोई कैंडिडेट अवेलेबल नहीं था और एससी एसटी के अंदर भी दोस्तों कोई कैंडिडेट अवेलेबल नहीं था। यूआर की जो है आपकी 44 कट ऑफ रही थी, ओबीसी की 35, एससी की 40। उसके बाद दोस्तों आपका जो है हेड कांस्टेबल इंजन ड्राइवर के अंदर दोस्तों 35 आपकी रही थी यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस की दोस्तों कोई कैंडिडेट अवेलेबल नहीं हुआ था और ओबीसी का 41, एससी का 42 और एसटी का 38। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं जो आपकी थोड़ा सा हाई कट ऑफ जाती है दोस्तों, एचसी वर्कशॉप का जो है इसमें थोड़ा सा आपका कहीं ना कहीं कट ऑफ दोस्तों हाई जाता है।
तो दोस्तों इसमें जो है मैकेनिकल डीजल पेट्रोल इंजन के लिए यूआर की 82, ईडब्ल्यूएस की 79, ओबीसी की 81 और एससी की 77 और एससी की एसटी की दोस्तों 73। क्योंकि दोस्तों इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी कम होने की वजह से दोस्तों आपका जो है हाई इसमें कट ऑफ जाता है और कैंडिडेट भी दोस्तों इसमें ज़्यादा अवेलेबल होते हैं, क्योंकि आईटीआई दोस्तों इसमें मांगा गया था, आईटीआई काफ़ी कैंडिडेट ने किया हुआ है, होता है दोस्तों। उसके बाद अगला जो है आपका एसी टेक्नीशियन, इसमें 78 रहा था यूआर का, इलेक्ट्रॉनिक्स में 76, मैकेनिस्ट में 81, कारपेंटर में 78 और प्लम्बर में दोस्तों 77 रहा था आपका यूआर, ओबीसी का 76। उसके बाद दोस्तों लास्ट में अपन बात कर लेते हैं कांस्टेबल क्रू। तो दोस्तों कांस्टेबल क्रू में जो है यूआर की सेवेंटी थ्री रहा था दोस्तों, यानी तिहत्तर आपका इसमें कट ऑफ रहा था यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस का 68, ओबीसी का 77 और एससी का 68। और दोस्तों एसटी का इसमें कोई वैकेंसी नहीं था, एससी का 68 आपका इसमें कट ऑफ रहा था। तो दोस्तों इसके बाद अपन बात कर लेते हैं 2023 वाली रिक्रूटमेंट में जो है आपका कितना क्या कट ऑफ रहा था। उसके बाद दोस्तों जो मैं आपको लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर भी दोस्तों मैं आपको कराने वाला हूं। दोस्तों हो सकता है थोड़ा सा वीडियो जो है लॉन्ग हो सकता है। तो दोस्तों ये जो कट ऑफ है आपका 2023 वाली जो रिक्रूटमेंट हुई थी दोस्तों, हाल ही में जनवरी के अंदर जो है आपका फाइनल मेरिट आया था 2024 के अंदर, 2023 की दोस्तों ये रिक्रूटमेंट थी आपकी। तो दोस्तों एन ए जिसमें लिखा हुआ है उसमें नॉन अवेलेबल कैंडिडेट दोस्तों है, इसमें कोई भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं हुआ था। तो दोस्तों एसआई मास्टर की अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं। दोस्तों इसमें यूआर की एक वैकेंसी फिलअप हुई थी, 51 इसमें कट ऑफ रहा था। बाकी दोस्तों जितने भी वैकेंसी हैं एससी, ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस का दोस्तों इसमें वैकेंसी नहीं था, इसमें खाली चला गया है वैकेंसी। एसआई इंजन ड्राइवर में भी दोस्तों लगभग सभी वैकेंसी इसमें खाली रह गई हैं, ओनली यूआर का 44 रहा है। उसके बाद एसआई वर्कशॉप का दोस्तों 74 रहा है, यूआर का ईडब्ल्यूएस का 69। उसके बाद एचसी मास्टर, मास्टर के अंदर भी दोस्तों जो है आपकी लगभग सभी कैटेगरी की दोस्तों वैकेंसी आपकी खाली रही है, ओनली ओबीसी का 43 गया है दोस्तों और एसटी का दोस्तों 40 जो है इसमें कट ऑफ रहा है। इस बार दोस्तों ईडब्ल्यूएस का काफ़ी इसमें वैकेंसी है, 11 के करीब दोस्तों इसमें आपका वैकेंसी है। उसके बाद दोस्तों एचसी इंजन ड्राइवर के अंदर भी दोस्तों दो से तीन कैटेगरी के अंदर जो है आपका कोई भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं हुआ था फाइनल मेरिट के अंदर। एचसी इंजन ड्राइवर की यूआर की 40 कट ऑफ रही थी, ओबीसी की 42। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं एचसी वर्कशॉप मैकेनिकल के बारे में। तो दोस्तों इसमें जो है आपकी यूआर की 79 रही थी, ओबीसी के अंदर दोस्तों कोई कैंडिडेट अवेलेबल नहीं था और एससी की 72। उसके बाद दोस्तों वर्कशॉप मैकेनिस्ट में 66 रहा था, इसमें ओनली एक ही वैकेंसी था एससी के लिए। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं कांस्टेबल क्रू। तो दोस्तों कांस्टेबल क्रू में जो है पिछली बार वैकेंसी जो थी आपकी थोड़ा सा कम वैकेंसी था। तो दोस्तों एस सी यू आर का जो है आपका कट ऑफ रहा था 78, ई डब्ल्यू एस का रहा था 68, ओ बी सी का 77, एस सी का 67 और एस टी का 66। तो दोस्तों ये जो है आपका फाइनल कट ऑफ रहा था। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं एग्ज़ाम जो है आपका सीबीटी होने वाला है या ओएमआर बेस्ड। तो दोस्तों अभी बताना कन-, कन्फर्म दोस्तों नहीं पता चल पाएगा, क्योंकि दोस्तों जो लास्ट ईयर जो आपका नोटिफिकेशन आया था 2023 के अंदर दोस्तों उसमें जो है आपका ओएमआर बेस्ड दोस्तों दिया हुआ था। उसके बाद दोस्तों आपका जो है सीबीटी एग्ज़ाम करवा लिया गया। और दोस्तों इस बार जी भी जो है आपका ओएमआर बेस्ड दिया हुआ है दोस्तों, अभी बताना पॉसिबल नहीं है दोस्तों। हो सकता है आपका दोस्तों ऑनलाइन भी एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि दोस्तों एक बार ऑनलाइन होने के बाद दोस्तों देखा गया है पैरामिलिट्री फोर्स के अंदर कि आपका लगभग ऑनलाइन होने के दोस्तों चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ऑफलाइन के दोस्तों कम चांसेस हैं। बट दोस्तों अभी जो है मैं इस बात की पुष्टि नहीं करता कि आपका जो है एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगा, बट दोस्तों ज़्यादा चांसेस जो हैं आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होने के ही हैं। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर लेते हैं लास्ट ईयर का जो आपका क्वेश्चन पेपर है ओनली कांस्टेबल क्रू के दोस्तों अपन इसमें बात करेंगे। बाकी दोस्तों कोई भी पेपर जो है अवेलेबल नहीं है, ओनली कांस्टेबल क्रू का दोस्तों लास्ट ईयर का जो है क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है, वो दोस्तों मैं आपको करवा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो है आपका क्वेश्चन पेपर है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ का दोस्तों आपका पेपर है कांस्टेबल क्रू का। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कांस्टेबल क्रू। तो दोस्तों पहला जो आपका क्वेश्चन है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए निम्न में से कौन सी अर्हता होनी चाहिए यानी कौन सी योग्यता होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो है भारत का नागरिक होना जरूरी है, किसी भी पंजीकृत राजनीतिक दल की सहायता होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें ऑप्शन ए आपका इसमें राइट रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है, भारत ने किस टीम को हराकर पुरुष हॉकी जूनियर एशियन कप 2023 का खिताब जीता था? तो दोस्तों ये जो है आपका पाकिस्तान। तो दोस्तों आपका करंट अफेयर भी कहीं ना कहीं इसमें पूछा जाने वाला है, इसलिए दोस्तों आपको जो है करंट अफेयर का भी थोड़ा बहुत प्रैक्टिस आपको करना चाहिए। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत आकस्मिक मृत्यु यानी इमीडिएट दोस्तों सडनली या दोस्तों अचानक से जो मृत्यु की स्थिति में जोखिम कवरेज है, तो दोस्तों इसमें जो है आपका 2 लाख का इसमें जोखिम कवरेज है।
अगला दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में ग्रामीण क्षेत्र में स्त्री पुरुष लिंग 950 से अधिक है? तो दोस्तों ये जो है आपका महाराष्ट्र और असम दोनों ही दोस्तों देखने को मिलेगा आपको। अगला दोस्तों जो है आपका 1813 से 1823 तक भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों ये जो है आपका लॉर्ड हेस्टिंग्स था। उसके बाद अगला जो दोस्तों आपका क्वेश्चन रहने वाला है 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदू धार्मिक समुदाय भारत की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों इसमें जो है आपका 79.8 परसेंट। अगला दोस्तों कान्हा टाइगर, कान्हा किसली, दोस्तों इसमें लिखा हुआ नहीं है लेकिन इसको कान्हा किसली बोलते हैं दोस्तों। टाइगर रिजर्व भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए। ये दोस्तों जो है मध्य प्रदेश में है, कान्हा किसली है दोस्तों, पचमढ़ी वन्यजीव अभ्यारण्य है दोस्तों। काफ़ी आपके अभ्यारण्य जो है सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश के अंदर ही दोस्तों होते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका निम्नलिखित में से किस संपन्न मंदिर को सुल्तान मोहम्मद ने लूटा था? तो दोस्तों ये जो है सोमनाथ जो है गुजरात का सोमनाथ मंदिर था। उसके बाद अगला दोस्तों जो है आपका अटल पेंशन के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा 60 वर्ष की आयु पर ग्राहक को दो हज़ार रुपये की न्यूनतम पेंशन की गारंटी दी जाती है, जिसमें न्यूनतम मासिक योगदान 18 वर्ष की आयु में शामिल होने वालों के लिए होता है। तो दोस्तों इसमें जो है आपका एट्टी फोर रुपये। अगला है दोस्तों दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ यानी S A double F championship 2023 आयोजित की गई थी। तो दोस्तों ये जो है आपका बेंगलुरु के अंदर। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार 2001 से लेकर 2011 के दशक में भारत में सिख समुदाय की सिख सम, सिख धार्मिक समुदाय की जनसंख्या वृद्धि दर दोस्तों 8.4 परसेंट। अगला दोस्तों निम्न में से कौन सा कथन जो है शासक कथक मुरिय मयूर शर्मन के संदर्भ में सही है? तो दोस्तों इसमें जो है आपका पहला ऑप्शन सही रहने वाला है। उन्होंने अपने ब्राह्मण पेशे को छोड़कर सशस्त्र को अपना लिया था। अगला दोस्तों आपका जो है रविंद्रनाथ रविंद्रनाथ टैगोर के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों इसमें वह वे वह वे पश्चिम शिक्षा के कट्टर समर्थक थे। उन्होंने दो हज़ार उन्नीस सौ एक में शांति निकेतन स्थापना शुरू की। तो दोस्तों आपका जो सेकंड ऑप्शन है ये आपका इसमें सही रहने वाला है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका राजा राम मोहन राय ने निम्नलिखित में से किन संस्था की स्थापना की? तो दोस्तों ये ब्रह्म समाज की दोस्तों इन्होंने जो है स्थापना की थी। दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपका 2016 के अंदर दोस्तों C I S F constable driver का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, इसमें भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा, अगर किसी ने दिया होगा या आपके पास कोई लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर होगा तो। तो 2016-17 के अंदर दोस्तों सी I S F के अंदर ड्राइवर का एग्जाम हुआ था, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। दीनदयाल स्पर्श योजना से संबंध है तो दोस्तों डाक टिकट संग्रह से संबंधित है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार का जीके जो है आजकल आपसे पूछे जाने लगा है। तो दोस्तों इसी के अकॉर्डिंग जो है आपको प्रिपरेशन जरूर कर लेना चाहिए। निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम द्वारा मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया था? दोस्तों ये 42 संविधान संशोधन अधिनियम। अगला दोस्तों जो है आपका भारतीय संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों ए ऑप्शन आपका इसमें रहने वाला है, मई 2022 तक भारतीय संविधान की उद्देशिका में केवल एक बार संशोधन किया गया। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका नोमेडिक एलिफेंट भारत का किस देश के साथ सम्य सैन्य अभ्यास था? तो दोस्तों ये जो है मंगोलिया देश के साथ। जनसंख्या 2011 के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस में साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? तो दोस्तों ये जो है आपका गोवा के अंदर। तो दोस्तों जनसंख्या से आपके काफ़ी क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। राष्ट्रपति की मृत्यु की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार कौन संभालता है? तो दोस्तों ये जो है उपराष्ट्रपति जो है आपका कार्यभार संभालते हैं। उसके बाद अगला है सिंधु नदी की पूरी लंबाई कितनी है? तो दोस्तों उनतीस सौ किलोमीटर दोस्तों इसमें जो है आपकी लंबाई रहने वाली है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है पश्चिमी पश्चिमी तटीय मैदान के दक्षिणी भाग को दोस्तों मालाबार तट बोलते हैं। तो दोस्तों आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीतना जीता था? तो दोस्तों ये जो है चेन्नई सुपर किंग्स। अगला दोस्तों भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ का नाम राज्य क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों अनुच्छेद वन में जो है आपका राज्यों का संघ दोस्तों इसमें जो है इंक्लूड किया गया है अनुच्छेद वन में। उसके बाद अगला जो है आपका निम्नलिखित में से कौन सा भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी रीट है? दोस्तों इसमें दोनों ही हैं, उपप्रेषण और प्रतिविशेष प्रतिषेध। अगला दोस्तों आपका क्वेश्चन जो है निम्नलिखित में से कौन सा कर जिस रूप में लिए गए युग्म सम्मिलित हैं? वेटी, नकदी, कदमाई, जबरन मजदूरी। तो दोस्तों इसमें जो है दोनों ही इसमें रॉन्ग दिया हुआ है। अगला दोस्तों है आपका प्रोजेक्ट टाइगर भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिहत्तर में। तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए उन्नीस सौ तिहत्तर के अंदर दोस्तों टाइगर प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। अगला है दोस्तों डेथ कैंप मरु मशरूम का वैज्ञानिक नाम अमिता फ्लोइड्स। तो दोस्तों ये जो है इसमें ऑप्शन रहने वाला है। अगला दोस्तों राष्ट्रीय वन्य वन्य जीव डेटाबेस जनवरी 2023 के अनुसार भारत में 106 मौजूदा राष्ट्रीय उद्यान हैं।
उसके बाद अगला है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के तहत सत्रह लक्ष्यों को अपनाया गया था। अगला दोस्तों आपका है पृथ्वीराज तृतीय ग्यारह सौ बानवे में नामक एक अफगान शासक से हार गए थे दोस्तों, ये जो है मोहम्मद गोरी। अगला है ई श्रम पोर्टल 2021 में दोस्तों लॉन्च किया गया था। उसके बाद अगला दोस्तों आपका क्वेश्चन रहने वाला है, जून 2023 में यूके इंडिया अवार्ड्स में किसे ग्लोबल इंडियन आइकन नामित किया गया? तो दोस्तों ये जो है आपका Mary Kom. Poverty and and British rule पुस्तक के लेखक दोस्तों आपको पता होना चाहिए दादा भाई नारोजी। अगला दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है आपका जीके का, इसमें भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने 2023 में एनवीएस वन उपग्रह को उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। तो दोस्तों ये जो है आपका तीन मई को। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका रीजनिंग दोस्तों इसमें रहने वाला है, कोई ज़्यादा हार्ड रीजनिंग दोस्तों आपका नहीं है, कोडिंग डिकोडिंग से आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये दोस्तों एक क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन से है। उसके बाद दोस्तों जो है आपका सीरीज नंबर से है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका आकृति का इसमें रहने वाला है। दोस्तों काफ़ी आकृति इसमें पूछे जाने लगे हैं आजकल, जो आपका सीबीटी एग्जाम होता है उसमें काफ़ी आपको आकृतियाँ दोस्तों देखने को मिलती हैं। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका कोडिंग डिकोडिंग से ही पूछा गया है। तो दोस्तों ये जो है आपका स्थान का दोस्तों पूछा गया है, लड़कों की एक पंक्ति में अर्जुन का स्थान बाएँ और दाएँ छोर से 36 है, तो कुल संख्या कितनी होगी? तो दोस्तों 36 और 36 आपको जोड़ देना है और एक इसमें से माइनस कर देना है। तो दोस्तों ये आपका 71 दोस्तों आपका आंसर इसमें रहने वाला है। तो दोस्तों ऐसे जो है आपको सोल्व करके देख लेना है। ये दोस्तों पीडीएफ दोस्तों जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे दोस्तों मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप जो है इसको सोल्व कर सकते हैं, आप इसका एनालिसिस कर सकते हैं किस प्रकार के जो हैं आपके आजकल क्वेश्चन पेपर पूछे जाने लगे हैं। तो दोस्तों ये जो है आपका डाइस से पूछा गया था, पासे का आपका क्वेश्चन है। अगला दोस्तों आप समझ सकते हैं ये जो है आपका इक्वेशन का क्वेश्चन है। अगला दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग का है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपको विषम इसमें से बताना है। बाकी दोस्तों इतना ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं था आपका, थोड़ा सा जीके को छोड़ के बाकी रीजनिंग का दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग से लगभग क्वेश्चन आपके कोडिंग डिकोडिंग से पूछे गए थे। एक दो क्वेश्चन दोस्तों आपका जो है इसमें दोस्तों समीकरण वाले क्वेश्चन भी आपसे पूछे गए हैं, आकृति वाले भी क्वेश्चन कुछ पूछे गए हैं। तो दोस्तों इसी के हिसाब से जो है आपको प्रिपरेशन कर लेना है अभी से। और उसके बाद दोस्तों आप अगला जो है आपका इसमें है मैथमेटिक्स।
तीस नंबर का दोस्तों इसमें आपका मैथमेटिक्स रहने वाला है। ये भी दोस्तों कोई ज़्यादा हार्ड पेपर नहीं था दोस्तों आपका। तो दोस्तों ये जो है आपका लाभ हानि से क्वेश्चन पूछा गया है। अगला दोस्तों आपका जो है औसत यानी एवरेज से दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों आपको ये क्वेश्चन जो है आपको सोल्व ज़रूर कर लेना है दोस्तों। जैसे ही टाइम मिलेगा, जब आपका रिटन एग्जाम होने वाला होगा तो दोस्तों उस टाइम आपको ये क्वेश्चन जो है मैं आपको पूरा ए टू जेड सोल्व करवाने वाला हूँ। बट दोस्तों अभी जो है सोल्व कराना पॉसिबल नहीं है। बाकी दोस्तों अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये क्वेश्चन आते होंगे, तो आप जो है कहीं से भी किसी भी बुक से दोस्तों कलेक्ट करके, या दोस्तों आपको अगर सोल्व करना आता है तो दोस्तों आप जो है इनको सोल्व करके ए टू जेड क्वेश्चन आपको देख लेना है। इसी के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको जो है प्रिपरेशन कर लेना है। और दोस्तों जो आपका सिलेबस दोस्तों वाटर विंग की जो रिक्रूटमेंट के अंदर दोस्तों दिया हुआ है, मैथमेटिक्स का भी आपको देखने को मिलेगा, रीजनिंग का भी सिलेबस दोस्तों आपका पीडीएफ जो आपका नोटिफिकेशन आया था रिक्रूटमेंट का, उसमें दोस्तों आपका दिया हुआ है, वहाँ से जाके भी आप जो हैं इसको देख सकते हैं। और दोस्तों साथ ही अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करें हैं तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों आप जो हैं चैनल से जुड़े रहिए। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ अगर चाहिए तो दोस्तों आप जो है टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का दोस्तों लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दोस्तों दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम ज्वाइन करके वहाँ से आप पीडीएफ दोस्तों ये प्राप्त कर सकते हैं और आप इसको सोल्व करके। और दोस्तों मैंने आपको लगभग आपका अभी कोई भी डाउट दोस्तों आपका नहीं होना चाहिए, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैंने आपको बताया है। ऑनलाइन फॉर्म का भी दोस्तों इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसके अंदर आपको बताया गया था कि आपका सर्टिफिकेट किस प्रकार से अपलोड होने वाला है। तो दोस्तों अभी BSF water wing water wing की जो आपकी रिक्रूटमेंट है इसके रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट दोस्तों नहीं होना चाहिए। बाकी दोस्तों आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट दोस्तों ये कमेंट करते हैं कि सर हमारा सर्टिफिकेट बनवा दीजिए। तो दोस्तों हमारे पास ऐसा कोई भी सोर्स नहीं है कि हम आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बना के दे सकें। तो दोस्तों जैसी ऑफिशियल साइट पे इंफॉर्मेशन होती है, जो भी अपडेट होता है दोस्तों हम आपको बता देते हैं। बाकी दोस्तों एक्सपीरियंस का कोई भी हमारे पास अथॉरिटी नहीं है कि आपको हम एक्सपीरियंस बनवा के दे सकें। बाकी दोस्तों इस प्रकार के आपको एक्सपीरियंस के रिगार्डिंग कोई भी कमेंट नहीं करना है। और साथ ही दोस्तों आपको फर्जी जो सर्टिफिकेट दोस्तों प्रोवाइड करते हैं उनसे आपको बच के रहना है। इसमें दोस्तों आपका टाइम भी वेस्ट होने वाला है और दोस्तों आपके पैसे की भी इसमें बर्बादी होने वाली है। अगर दोस्तों बाई चांस आपने फर्जी बनवा के दोस्तों अपलोड कर दिया, आपका सिलेक्शन भी हो गया, तो दोस्तों उसके बाद दोस्तों आपका जो है इसमें वेरिफिकेशन आपका होने वाला है, जिसमें अगर आप दोस्तों गलत पाए जाते हो तो आपको डिसमिस फ्रॉम सर्विस दोस्तों कर दिया जाएगा और आगे भी दोस्तों जो है आप पैरामिलिट्री फोर्स की कोई भी रिक्रूटमेंट देख नहीं पाओगे। इसलिए दोस्तों आप अगर आपके पास ऑथेंटिक आपका एक्सपीरियंस है तभी दोस्तों जो है आपको फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, अदरवाइज़ आपको टाइम वेस्ट दोस्तों नहीं करना चाहिए। बाकी दोस्तों आपकी मर्जी है, गाइड करना दोस्तों मेरा काम है, जैसी इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपको बता दिया है। बाकी दोस्तों आप अपनी मर्जी से अप्लाई करना चाहें तो कर भी सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।